सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए।
Hello and welcome to Loveneesh sir ki class. आज की ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर 20 जो कि कक्षा आठवीं के विद्यार्थियों के लिए ही है, यह ली गई है हिंदी विषय से। और इसमें जिस पाठ को हम समझ रहे हैं वह है जहां पहिया है। याद है आपको, पिछली worksheet से हमने इस पाठ को शुरू किया है और उसमें हमने ये जाना था कि पुडुकोट्टई, जो कि तमिलनाडु का एक बहुत ही बिल्कुल ग्रामीण क्षेत्र है और जहां पर वहां की महिलाओं को किसी बात की आज़ादी नहीं थी, और वहां पर उन्होंने अपनी आज़ादी को दिखाने के लिए, अपना विरोध दिखाने के लिए साइकिल चलाना शुरू किया था। और वहीं पर एक मुस्लिम महिला थी जिनका नाम था फातिमा बीबी। वो ये बताती थी कि जब उन्होंने साइकिल चलानी शुरू की तो लोग उन पे फप्तियां कसते थे, उनको ताने देते थे, लेकिन उन्होंने उनकी बातों को कोई गौर नहीं किया और उन्होंने अपना काम किया और आज वहां पर बहुत सारी महिलाएं साइकिल चलाती हैं। तो चलिए अब हम इसके आगे का भाग समझते हैं। फातिमा एक माध्यमिक स्कूल में पढ़ाती हैं और उन्हें साइकिल चलाने का ऐसा चाव लगा है कि हर शाम आधा घंटे के लिए किराए पर साइकिल लेती हैं। एक नई साइकिल खरीदने की उनकी हैसियत नहीं है। फातिमा ने बताया कि साइकिल चलाने में एक खास तरीके की आज़ादी है, हमें किसी पर भी निर्भर नहीं रहना पड़ता। मैं कभी इसे नहीं छोड़ूंगी। जमीला, फातिमा और उनकी मित्र अवकन्नी, इन सबकी उम्र 20 वर्ष के आसपास है और इन्होंने अपने समुदाय की अनेक युवतियों को साइकिल चलाना सिखाया है। इस जिले में साइकिल की धूम मची हुई है। इसकी प्रशंसकों में है महिला खेतीहर मजदूर, पत्थर खदानों में मजदूरी करने वाली औरतें और गांवों में काम करने वाली नर्सें, बालवाड़ी और आंगनवाड़ी कार्यकर्ता, बेशकीमती पत्थरों को तराशने में लगी औरतें और स्कूल की अध्यापिकाएं भी साइकिल का जमकर इस्तेमाल कर रही हैं। ग्राम सेविकाएं और दोपहर का भोजन पहुंचाने वाली औरतें भी अब पीछे नहीं हैं। सबसे बड़ी संख्या उन लोगों की है जो अभी नव साक्षर हुई हैं, यानी कि अभी अभी वो नई नई शिक्षित हुई हैं। जिस किसी नव साक्षर अथवा नई नई साइकिल चलाने वाली महिला से मैंने बातचीत की, उन्होंने उसने साइकिल चलाने और अपनी व्यक्तिगत आज़ादी के बीच एक सीधा संबंध बताया।
साइकिल आंदोलन की एक अगुआ का कहना है, अगुआ मतलब जो उसकी नेता कह दीजिए या उस आंदोलन को जो आगे बढ़ा रहे हैं। मुख्य बात यह है कि इस आंदोलन ने महिलाओं को बहुत आत्मविश्वास प्रदान किया है। महत्वपूर्ण यह है कि इसने पुरुषों पर उनकी निर्भरता को कम कर दिया है। अब हम प्रायः देखते हैं कि कोई औरत अपनी साइकिल पर चार किलोमीटर की दूरी आसानी से तय कर पानी लाने ला जाती है। कभी-कभी साथ में उसके बच्चे भी होते हैं। यहाँ तक कि साइकिल से दूसरे स्थानों से सामान ढोने की व्यवस्था भी खुद ही की जा सकती है। लेकिन यकीन मानिए, जब इन्होंने साइकिल चलाना शुरू किया तो इन पर लोगों ने जमकर प्रहार किया, जिसे इन्हें झेलना पड़ा। गंदी गंदी टिप्पणियां की गईं, लेकिन धीरे धीरे साइकिल चलाने को सामाजिक स्वीकृति मिली और इसलिए महिलाओं ने इसे अपना लिया। तो देखा आपने कि पुडुकोट्टई जैसे तमिलनाडु के ग्रामीण इलाके की महिलाओं ने अपनी आज़ादी को प्रदर्शित करने के लिए, अपनी निर्भरता को कम करने के लिए साइकिल चलाना सीखा। उनके लिए साइकिल चलाना एक बहुत बड़ी बात थी और अब जब वो साइकिल सीख चुकी हैं, वो किसी पर निर्भर नहीं है। यहाँ तक कि वो दूर दूर चार चार किलोमीटर दूर जाके पानी लेकर आती हैं, अपने लिए कोई सामान लाना होता है, कोई सामान ढोना होता है, वो करती हैं, साथ में अपने बच्चों को लेके जाती हैं। तो वाकई इस पहिए ने, इस साइकिल ने उनकी जिंदगी बदल दी। तो यहाँ पर कुछ हाईलाइटेड येलो कलर के शब्द आए हैं, उनके हम एक बार अर्थ जान लें और इन शब्दार्थ को आप अपने नोटबुक में जरूर लिखिएगा ताकि अगली बार जब ये शब्द आपके सामने आए तो आपको इनका मतलब स्वयं समझ में आ जाए। तो पहला शब्द है चाव, जो आया था ना ऊपर चाव, उसका मतलब है शौक, हैसियत मतलब औकात, इस्तेमाल मतलब प्रयोग और अगुआ मतलब आगे चलने वाला, जिसे नेता भी कहते हैं। तो चलिए अब हम इस गद्यांश को पढ़कर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देने की कोशिश करते हैं। तो पहला प्रश्न है कि पुडुकोट्टई जिले में साइकिल का इस्तेमाल कौन-कौन सी महिलाएं करती हैं? तो इसका उत्तर है कि पुडुकोट्टई जिले में साइकिल का इस्तेमाल महिला खेतीहर मजदूर, नवसाक्षर महिलाएं, पत्थर खदानों में मजदूरी करने वाली औरतें और गांवों में काम करने वाली नर्सें, बालवाड़ी और आंगनवाड़ी कार्यकर्ता और स्कूल की अध्यापिकाएं भी इसका इस्तेमाल करती हैं। फिर इसके बाद दूसरा प्रश्न है कि आपके अनुसार महिलाओं ने साइकिल चलाने और अपनी व्यक्तिगत आज़ादी के बीच एक सीधा संबंध क्या बताया होगा? तो इसका उत्तर आप अगर देखेंगे तो मैंने इसका उत्तर यहाँ पर लिखा हुआ है। प्रश्न नंबर दो का उत्तर यहाँ पर है। तो देखिए, इसका उत्तर है कि उन्हें साइकिल चलाने में और अपनी व्यक्तिगत आज़ादी में एक संबंध महसूस होता है, एक बहुत ही जुड़ाव, यहाँ पे जुड़ाव आएगा, जुड़ाव महसूस होता है क्योंकि यह उनकी आज़ादी का एक जरिया बनी, मतलब उनकी आज़ादी का एक माध्यम बनी। अब वो किसी पर निर्भर नहीं है।
फिर तीसरा प्रश्न है कि पुडुकोट्टई की महिलाओं में साइकिल चलाने से आत्मविश्वास व आत्मनिर्भरता कैसे आए होंगे? कल्पना कर कर बताइए कि साइकिल चलाने से कैसे आत्मविश्वास भर सकता है। तो इसका उत्तर मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। प्रश्न नंबर तीन का उत्तर यहाँ पर है कि महिलाओं का मानना है कि साइकिल चलाने से उनमें आत्मनिर्भरता का विकास हुआ है। अब उन्हें अपने कार्य हेतु पुरुषों पर निर्भर नहीं रहना पड़ता। एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना, पानी भरना, सामान ढोना, ये सारे कार्य आसानी से साइकिल द्वारा वे कर लेती हैं और कई बार तो वे बच्चे भी उनके साथ, उनके बच्चे भी उनके साथ होते हैं। तो इसलिए उनमें आत्मविश्वास और आत्मनिर्भरता भर गई। फिर इसके बाद है प्रश्न नंबर चार, ग्रामीण महिलाओं के लिए साइकिल आंदोलन शुरू करने से पहले क्या-क्या बाधाएं आई होंगी, आप ये सोचकर आपको लिखना पड़ेगा। तो प्रारंभ में लोगों ने साइकिल चलाने वाली महिलाओं पर फब्तियां कसी, मतलब बुरे बुरे ताने, उनको बुरी बुरी बातें कही, उन पर अभद्र टीका टिप्पणी की होंगी। कहीं आने जाने के लिए वे घर के पुरुषों की मोहताज होती होंगी कि अगर उन्हें कहीं जाना हो तो उनसे रिक्वेस्ट करती होंगी, उनसे प्रार्थना करती होंगी कि हमें ले चलिए, लेकिन अब वो आत्मनिर्भर थी। और पांचवा प्रश्न एक गतिविधि है, यदि पहिया ना होता तो क्या होता? कल्पना करके अपने बड़ों से सहायता लेकर आप इसको लिख सकते हैं। तो मेरा सुझाव जो इसमें है वो ये है कि पहिए जिसके ऊपर सारी दुनिया चलती है, आज पहिए के बल पर ही दुनिया चल रही है। यदि पहिया ना होता तो सब कुछ रुका हुआ होता। आज पहिए की रफ्तार इतनी तेज हो गई है कि एक पहिया किसी भी चीज में लगाओ और उसको चला सकता है। यहाँ तक कि आप इसमें यह भी लिख सकते हैं कि अगर पहिया ना हो तो हमारी जितनी भी यात्राएं हैं वो कितनी लंबी लंबी हो जाएंगी। आप देखिए, अगर हमें कहीं एक किलोमीटर ही जाना हो तो हमें कम से कम उसको चलने में ही कितना देर लग जाएगी, या कम से अगर हम अपने रिश्तेदारों के घर, जैसे आप भी जाते होंगे, कम से कम 30-40 किलोमीटर दूर जाते होंगे, या अपने गांव जाते होंगे, तो आप अपने गांव में कितने दिन में पहुंचते, सोचिए। तो इसमें हम ये ये चीज़ें लिख सकते हैं। तो मेरे इस तरह समझाने से अगर आपको थोड़ा सा भी समझ में आया हो तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत ज़्यादा शेयर भी कीजिए। और हाँ, मेरे साथ इसी तरह worksheet को समझते रहिए, लेकिन ध्यान और मन लगाकर पूरी मेहनत के साथ पढ़ते रहिए। और अगर आपको कोरोना वायरस से बचना है तो मास्क जरूर लगाइए, क्योंकि जब तक दवाई नहीं तब तक कोई ढिलाई नहीं। धन्यवाद।